So finally Neha Kakkar and Rohanpreet Singh they both have got married yesterday. कल मैं जब इनके बारे में न्यूज़ पढ़ रहा था तो मुझे वहाँ पर कुछ इंटरेस्टिंग वर्ड्स देखने के लिए मिले, तो मैंने सोचा क्यों ना इस वीडियो में उन वर्ड्स को कवर किया जाए। तो गाइस आज के इस वीडियो में आप कुछ नए वर्ड्स सीखने वाले हैं, जैसे peach, organza, don, garland, intimate wedding, tie the knot. So stay with me, my name is Nick and let's get going.
Intro.
तो हमारी फर्स्ट लाइन है Neha Kakkar tied the knot with Rohanpreet Singh. यहाँ पर एक ईडियम है टाई द नॉट. इसका मतलब होता है टू गेट मैरिड, मतलब शादी कर लेना। तो इसका सिंपल मतलब है Neha Kakkar ने Rohanpreet Singh से शादी कर ली। नेक्स्ट लाइन है Neha was looking pretty in a peach lehenga and organza dupatta. यहाँ पर दो वर्ड्स हैं पीच एंड ऑर्गेंजा। यहाँ पर इनका मतलब क्या है? पीच का मतलब होता है हल्के गुलाबी रंग का। अगर आप बोलना चाहें कि पीच लहंगा तो इसका मतलब हो जाएगा कि हल्के गुलाबी रंग का lehenga. Peach word and organza word ये दोनों कपड़ों के लिए यूज़ किए जाते हैं और ऑर्गेंजा का मतलब होता है पतला कपड़ा या फिर आप बोल सकते हैं ट्रांसपेरेंट कपड़ा। अगर आप बोलना चाह रहे हैं कि ऑर्गेंजा दुपट्टा तो इसका मतलब हो जाएगा कि हल्का, पतला और ट्रांसपेरेंट दुपट्टा। तो इस लाइन का मतलब है कि नेहा हल्के गुलाबी रंग के लहंगे में और पारदर्शी दुपट्टे में बहुत ज़्यादा सुंदर दिख रही थी। नेक्स्ट लाइन है Rohanpreet donned a matching kurta and turban. यहाँ पर एक वर्ड है डॉन। इस वर्ड को मैंने एम एस धोनी वाली news vocabulary वाली वीडियो में कवर किया था। इसका मतलब होता है किसी चीज़ को पहनना या फिर किसी चीज़ को अपने शरीर में धारण करना। तो इस लाइन का मतलब ये है कि रोहनप्रीत डॉन्ड मतलब रोहनप्रीत ने अपने शरीर में पहने, क्या पहने? A matching kurta and turban, मतलब दुल्हन के कपड़ों से मैच करता हुआ कुर्ता और पगड़ी पहनी। Rohanpreet donned a matching kurta and turban. Next line है Neha and Rohanpreet exchanged the garlands and took over the dance floor to perform on their recently released song titled Nehu Da Vyah. यहाँ पर एक वर्ड है गार्लैंड, इसका मतलब होता है फूलों की माला। तो यहाँ पर इस लाइन का मतलब है कि नेहा और रोहनप्रीत ने फूलों की माला एक दूसरे को पहनाई and took over the dance floor और डांस फ्लोर पर अपना कब्जा कर लिया, या फिर आप बोल सकते हैं कि डांस फ्लोर पर गए। क्यों गए? To perform on their recently released song titled Nehu Da Vyah, मतलब हाल ही में रिलीज हुए उनके गाने नेहू दा विया पर प्रदर्शन करने के लिए। नेक्स्ट लाइन है many videos from their intimate wedding have taken over the web. यहाँ पर एक वर्ड है इंटीमेट वेडिंग।
इसका मतलब होता है एक ऐसी शादी जिसमें लिमिटेड गेस्ट हों, मतलब जिनके साथ कपल्स का क्लोज रिलेशन है, केवल शादी में वही उपस्थित हों, तो ऐसी शादी को इंटीमेट वेडिंग कहा जाता है। तो इस लाइन का मतलब ये है कि many videos from their intimate wedding, मतलब उनकी मेन मेन गेस्ट वाली शादी की बहुत सारी videos have taken over the web, मतलब इंटरनेट पर अपना कब्जा कर चुकी हैं, मतलब इंटरनेट पर हर जगह फैल चुकी हैं। So that's it guys for this video. I hope आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया जरूर सीखने के लिए मिला होगा। तो गाइज आपके लिए होमवर्क है, आप पीच एंड ऑर्गेंजा वर्ड्स पर अपना एक एक सेंटेंस बनाकर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching this video guys, see you in the next video. जय हिंद, जय भारत।